ओम श्री साई राम। Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam Online Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि सभी बच्चों को चिड़िया पक्षी बहुत पसंद है और हम सब जानते हैं ये अलग-अलग रंगों की होती है और सबको बहुत ही अच्छी लगती है। बच्चे ही क्यों ना हो, बड़ों को भी पक्षी बहुत ही पसंद है। तो आज हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं उसका शीर्षक है हमारा चिड़िया। जैसे ही चिड़िया हमने शब्द कहा, सभी के आंखों के सामने हर रंग बिरंगी कोई भी चिड़िया का चित्र आने लगता है और बच्चे जिसे बहुत पसंद करते हैं और बड़े भी पसंद करते हैं। तो आइए आज की कविता हम शुरू करते हैं जिसका शीर्षक है चिड़िया। पहली पंक्ति है कविता की, रंग बिरंगे पंखों वाली चिड़िया देखो आई। जैसे कि अभी हमने बताया, पक्षियों के, चिड़िया के बहुत सारे रंग बिरंगे अलग-अलग रंगों के पंख होते हैं और जो हम देखने में हमें बहुत ही लुभावने लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो यही इस पंक्ति में कहा गया है, रंग बिरंगे पंखों वाली चिड़िया देखो आई। देखिए ये आपके सामने एक चिड़िया का चित्र है। देखिए कितनी प्यारी चिड़िया है। ऐसे ही एक बहुत छोटी सी चिड़िया का चित्र आप सभी को अपनी कॉपी में बनाना है और जिसमें रंग भरना है। अगली पंक्ति है, चू चू करके उड़ती सबके मन को भाती। हम सभी जानते हैं चिड़िया चू चू करती है और हम सभी के मन को बहुत ही अच्छी लगती है। ये चार लाइन फिर से हम एक बार दोहराते हैं। रंग बिरंगे पंखों वाली चिड़िया देखो आई, चू चू करके उड़ती सबके मन को भाती। अगली पंक्ति आइए हम पढ़ते हैं। चिड़िया गाना गाती है, सुबह हमें जगाती है, फुर्र से उड़ जाती है। चिड़िया अपने बहुत मधुर स्वर में गाना गाती है जो हम सबके मन को बहुत ही अच्छा लगता है और जिसकी आवाज़ से सुबह हम जागते हैं। जो हमारे चारों तरफ, घर के चारों तरफ चिड़िया की चूं चूं की आवाज़ है, सुबह बहुत ही मधुर हमें लगती है। और वो फुर्र से जब हम उसको पास में जाते हैं, देखने के लिए जाने की कोशिश करते हैं और वो बहुत जल्दी से उड़ जाती है। आप सभी अपनी कॉपी में लिख रहे हैं साथ में और साथ में बोलते भी जाएंगे, उच्चारण भी करेंगे।
अगली पंक्ति है, काश मैं चिड़िया होती आसमान में उड़ती। ये एक बहुत छोटी बच्ची की कल्पना है जो कहती है कि काश मैं चिड़िया होती। वो अपने आप को एक काल्पनिक दुनिया में जाकर कह रही है कि मैं चिड़िया होती तो आसमान में मैं उड़ती। ये देखिए, ये इतनी प्यारी बच्ची है, ये इसकी काल्पनिक कविता है। ये कह रही है काश मैं चिड़िया होती आसमान में उड़ती। पेड़ की डाल पर बैठ चूं चूं गाना गाती। ये बच्ची बोल रही है मैं पेड़ की डाल पर बैठती और चिड़ियों की तरह ही गाना गाती। आप सभी अपनी कॉपी में ये लिख रहे हैं कविता। बहुत अच्छा, सबके उच्चारण में भी सुधार आ रहा है और अक्षरों में भी सुधार आ रहा है। राजू, आप लिख रहे हैं, बहुत अच्छा लिख रहे हैं। रमेश, आप दिखाइए, आप सब अपनी कॉपी दिखाइए। ठीक है, आइए अब हम इसके शब्दार्थ पहले पढ़ेंगे, उसके बाद लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहला, रंग बिरंगे। रंग बिरंगे मतलब अलग अलग रंगों वाले। जब आप रंगों का उपयोग करेंगे अपनी कॉपी में चित्र बनाने, तो आप लोग को मालूम पड़ेगा ये अलग अलग रंगों के नाम, और उसे आपको लिखना भी है। यदि आप हरा रंग भर रहे हैं अपनी कॉपी में पक्षी के चित्र में, साइड में छोटे से अक्षरों में लिखेंगे हरा, लाल लिख रहे हैं तो लाल लिखेंगे, ऐसे ही लिखेंगे अलग अलग रंगों वाले। चिड़िया, जैसे कि आप सब जानते हैं, चिड़िया का अर्थ होता है पक्षी। भाती, अच्छी लगती, मतलब हमारे मन को जो चीज़ अच्छी लगती है, हमें चिड़िया अच्छी लगती है, गाना अच्छा लगता है, और सभी को अपनी रुचि के अनुसार अलग-अलग चीज़ें अच्छी लगती है, जिसे हम कहते हैं भाती, अर्थात अच्छी लगती। सुबह, ये सभी जानते हैं, सुबह मतलब भोर, भोर भी कहते हैं जिसे, और सवेरा भी कहते हैं। तो हमने सवेरा लिखा है बहुत सरल शब्दों में, आप अगर लिखना चाहें तो साथ में भोर भी लिख सकते हैं। आसमान, आसमान मतलब आकाश, या जिसे नभ भी कहते हैं, आकाश। लिखिए अपनी कॉपी में। सभी लिख रहे हैं, सभी बच्चे, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लिख रहे हैं। ये भी हमने शब्दार्थ देखा है, एक बार फिर से हम इसे दोहराते हैं शब्दार्थ को। रंग बिरंगे अर्थात अलग अलग रंगों वाले। सारे बच्चे साथ में बोलेंगे, मेरे साथ बोलेंगे शब्दार्थ। मैं शब्द बोलूँगी, इसका अर्थ आप सब मेरे साथ बोलेंगे जो आपके सामने लिखा हुआ है। चिड़िया, हाँ सब कहिए एक साथ। पक्षी, बहुत अच्छा। तीसरा भाती, हाँ, सब एक साथ कहिए, अच्छी लगती। बहुत सुंदर। सुबह, हाँ रवि आप बताओ। सवेरा, बिल्कुल सही। सब एक साथ कहेंगे, सवेरा। आसमान अर्थात आकाश। ठीक है, लिखिए आप सब अपनी कॉपी में। चलिए आगे हम अभ्यास के प्रश्न देखते हैं। बहुत छोटे छोटे प्रश्न हैं। पहले मैं आपसे इसे मौखिक पूछूंगी, उसके बाद मैं लिखित के लिए भी आपको प्रश्न दूंगी। पहले हम मौखिक प्रश्न हल करेंगे। पहला प्रश्न है, चिड़िया क्या गाती है? यहाँ ध्यान से देखिए सब, चिड़िया क्या गाती है? सब जानते हैं चिड़िया क्या गाती है? बहुत अच्छा, चिड़िया गाना गाती है। सब एक साथ फिर से बोलेंगे प्रश्न के उत्तर, चिड़िया गाना गाती है। दूसरा प्रश्न, चिड़िया किसके मन को भाती है? कौन बताएंगे इसका उत्तर? हाँ, कौन बताएंगे? सीता आप बताइए, चिड़िया किसके मन को भाती है? बिल्कुल सही, चिड़िया सबके मन को भाती है। बिल्कुल सही। तीसरा प्रश्न, हाँ शैलू आप बताएंगे। तीसरा प्रश्न है, चिड़िया आसमान में क्या करती है? क्या करती है चिड़िया आसमान में? सभी जानते हैं, चिड़िया आसमान में उड़ती है। बिल्कुल सही, शैलू ने बहुत अच्छा उत्तर दिया। फिर से दोहराएंगे एक बार सब साथ में, मैं प्रश्न बोलूँगी और मेरे बाद आप सभी इसका उत्तर कहेंगे। पहला प्रश्न, चिड़िया क्या गाती है? चिड़िया गाना गाती है। आप लोगों को कोई कठिनाई तो नहीं हो रही है मौखिक प्रश्नों में उत्तर देने में या समझने में? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत रुचिकर है, बहुत अच्छा। चिड़िया किसके मन को भाती है? चिड़िया, सब एक साथ कहिए, सबके मन को भाती है। बिल्कुल सही। तीसरा प्रश्न, चिड़िया आसमान में क्या करती है? हाँ, सब एक साथ कहेंगे, चिड़िया आसमान में उड़ती है। बहुत अच्छा। कोई कठिनाई तो नहीं है मौखिक प्रश्नों में? सबने अच्छे से समझ लिया? हम आगे जाके अब लिखित प्रश्न हल करें। चलिए, अब अभ्यास के लिए आपके लिए कुछ लिखित प्रश्न है, इसे हम हल करेंगे। पहले हम इसे मौखिक दोहराएंगे, इसके बाद हम इसको अपनी कॉपी में आप सब लिखेंगे। पहला है प्रश्न, चिड़िया कैसी है? चिड़िया कैसी है? पहले समझ लीजिए चिड़िया कैसी है। चिड़िया अलग अलग रंगों वाली है या रंग बिरंगे पंखों वाली है, ये भी लिख सकते हैं, दोनों लिख सकते हैं। उत्तर, चिड़िया रंग बिरंगे पंखों वाली है। ठीक है, दूसरा प्रश्न, चिड़िया हमें कब जगाती है? कौन बताएंगे इसका उत्तर? रमेश? बिल्कुल, हाँ आप बताइए, चिड़िया हमें कब जगाती है? चिड़िया हमें सुबह जगाती है। बिल्कुल सही कहा रमेश ने, चिड़िया हमें सुबह जगाती है। चलिए तीसरा प्रश्न हल करते हैं। तीसरा प्रश्न है, यदि तुम चिड़िया होते तो क्या करते? आप सब सोचिए, अपनी कल्पना की दुनिया में सोचिए जाकर कि यदि आप चिड़िया होते तो क्या करते। हाँ सोचिए, सबके हाथ एक साथ उठे, बहुत अच्छा। यदि आप चिड़िया होते तो आसमान में उड़ते। तो लड़कियां लिखेंगी, यदि मैं चिड़िया होती तो आसमान में उड़ती। और छात्र लिखेंगे, लड़के लिखेंगे, यदि मैं चिड़िया होता तो आसमान में उड़ता। इसलिए मैंने ये दोनों आपको विकल्प दिए गए हैं। ऐसा लिखेंगे, छात्र लिखेंगे होता और उड़ता, और छात्राएं लिखेंगी होती या उड़ती साथ में। तीन प्रश्न हैं, तीनों को एक बार फिर से हम दोहराते हैं। चिड़िया कैसी है? साथ में बोलेंगे आप लोग, चिड़िया रंग बिरंगे पंखों वाली है। दूसरा प्रश्न, चिड़िया हमें कब जगाती है? चिड़िया हमें सुबह जगाती है। तीसरा प्रश्न, यदि तुम चिड़िया होते तो क्या करते? बिल्कुल सही, यदि आप चिड़िया होते तो क्या करते? आसमान में उड़ते। ठीक है, तो इसका उत्तर यह है, अगर मैं चिड़िया होता या होती तो आसमान में उड़ता या उड़ती। जैसा कि अभी मैंने कहा है, छात्र लिखेंगे होता और उड़ता, और छात्राएं लिखेंगी होती या उड़ती। अब आपको सही शब्दों को भरना है। अगला प्रश्न, तीन प्रश्न दिए गए हैं आपको रिक्त स्थान में, और साथ में तीन विकल्प भी दिए होंगे, जिसको सही विकल्प को आपको चुनकर रिक्त स्थान में लिखना है। पहला है, सबके रिक्त स्थान को भाती है, और तीन विकल्प हमारे पास हैं, मन, चिड़िया और उड़। तो आप भी चाहे तो दो अलग-अलग रंगों के, दो अलग-अलग पेन स्याही का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें आप एक प्रश्न लिखेंगे और सही उत्तर को आप लिख सकते हैं। तो पहला है हमारा, सबके मन होगा, चिड़िया होगा या उड़ होगा। सब एक साथ बताइए, बहुत रुचिकर है ना? ठीक है, सबके मन को भाती है। ठीक है, बिल्कुल सही, पहला। अब दूसरा प्रश्न, फुर्र से चिड़िया होगा या उड़ होगा? फुर्र से रिक्त स्थान जाती है, फुर्र से, हाँ कौन बताएंगे? रमेश बताइए आप। फुर्र से उड़ जाती है।
फुर्र से उड़ जाती है। तीसरा है, काश मैं रिक्त स्थान होती तो आसमान में उड़ती। आपके पास प्रश्न भी एक है, विकल्प भी एक है और आप सभी जानते हैं काश मैं चिड़िया होती तो आसमान में उड़ती। आप लोग साथ में एक छोटी सी चिड़िया का, पक्षी का चित्र अपनी कॉपी में बनाएंगे, जिससे ये और ज़्यादा रुचिकर लगेगा और आप सभी को भी बहुत अच्छा लगेगा। हम आपके सामने कुछ पक्षियों के चित्र दिखा रहे हैं, इसे आप सबको ध्यान से देखना है और इनकी बोली को बताना है आपको कि जो पक्षी है वो क्या कहता है, उसकी बोली कैसी है। सबसे पहला है चित्र आपके सामने, आप सब देख रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छा। ये है आपके सामने कौए का चित्र। आप सभी जानते हैं कौवा क्या करता है? कौवा काव काव करता है। हाँ, पहला वाक्य लिखिए, कौवा काव काव करता है। लिख लिया? ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। आपके सामने ये दूसरा चित्र जो है ये है तोता। आप सभी जानते हैं तोता है। ये आपको अपनी कॉपी में बनाना है और जो आप हमेशा चित्रकला की प्रतियोगिता में बनाते भी हैं और जीतते भी हैं। तो तोता क्या कहता है? तोता टें टें करता है। इसकी बोली कैसी है? टें टें। तो आप लिखेंगे तोता टें टें करता है। बहुत रुचिकर लग रहा है आप सभी को। चलिए तीसरा तीसरा वाक्य हम देखते हैं। तीसरा चित्र आपके पास है कबूतर का। आप सबके सामने ये है कबूतर का चित्र। कबूतर क्या कहता है? हाँ, सब एक साथ बोल रहे हैं, बहुत अच्छा। कबूतर गुटुरगू करता है। तो आप कबूतर का एक चित्र बनाएंगे और लिखेंगे कबूतर गुटुरगू करता है। चौथा चित्र है आपके सामने। बहुत अच्छा, सब एक साथ कह रहे हैं मुर्गा। मुर्गा क्या कहता है? कुकड़ुक्कू करता है, जो सुबह में जगाता है। हमारे घर के आसपास कितने सारे मुर्गा है, मुर्गियां हैं, देखा है ना आप सबने? ये लिखिए, मुर्गा कुकड़ुक्कू करता है। इसमें कोई परेशानी तो नहीं आ रही है? आप सभी को रुचिकर लग रहा है? चलिए पांचवा है हमारे सामने चित्र। सब एक साथ बोलिए, कोयल। बहुत अच्छा। कोयल क्या कहती है? कुकू कहती है। कोयल कुकू कहती है। इसको आप लिख सकते हैं कोयल कूकती है, ये भी आप लिख सकते हैं, कोयल कूकती है। चलिए एक बार फिर से पुनराभ्यास करते हैं इन चित्रों का।
पहला है कौवा, सब एक साथ कहिए, काव काव करता है। कौवा काव काव करता है। पहला चित्र कौवा का है। सबको मालूम है इसमें कौन सा रंग भरेंगे आप सब? काला, बिल्कुल सही। दूसरा, सारे बच्चे एक साथ कहिए, तोता टें टें करता है। तोता में कौन सा रंग भरेंगे आप लोग? हरा, बहुत सही। और इसकी चोंच में लाल, बिल्कुल सही। तोता टें टें करता है। तीसरा चित्र, कबूतर गुटुरगू करता है। कबूतर गुटुरगू करता है। चौथा चित्र, मुर्गा क्या कहता है? कुकड़ुक्कू। मुर्गा कुकड़ुक्कू करता है। साथ में लिख भी रहे हैं आप सभी, ठीक है, बहुत अच्छा। और ये पांचवा, कोयल कूकू करती है, ये भी लिख सकते हैं, या कोयल कूकती है, दोनों भी लिख सकते हैं आप। ये बहुत रुचिकर लगा आप लोगों को, आप सभी को ये सारे पक्षियों के चित्र और इनकी बोली आप सभी को अच्छी लगी। तो आप सब कक्षा के बाद पक्षियों की बोली का अभ्यास भी करेंगे और सभी एक छोटा-छोटा सा मुखौटा भी बनाएंगे इसका, जो आप इसको पहनेंगे। और कल की कक्षा में हम इसका एक नाटक प्रस्तुत करेंगे। सारे बच्चे मुखौटा पहन कर आएंगे और जो बच्चे जिस चीज़ का मुखौटा पहनेंगे उनकी आवाज़ उनको निकाल कर बतानी है। बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को। रवि, शैलू, राजू, हाँ गुड्डू, आपको भी अच्छा लग रहा है। चलिए, धन्यवाद। और आप सभी का Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam के ऑनलाइन कक्षा में जुड़ने का बहुत बहुत धन्यवाद। ओम श्री साई राम।